तिरुपोती बालाजी मंदिर दक्सिन भारत की अंध्यपदस में बना हुआ जहाँ पर साल में हर दिन पचास अजासे भी ज़्यादा दर्शाल वाते तिरुमाला परबत के उपर बना हुआ स्री भंकेट सरासामी मंदिर की दर्शन गंड़ मेरा डाम है सुरजीत और आप अभी देख रहे हैं मेरे यूटूब चैनल सुरजीत पलमल आज इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ तिरुपोती बाला जी दर्शन की टू डेस वान नाइट टूर बलान के बारे में लाइक कैसे आप तिरुपोती पहुच सकते हैं कहां पर रुखना सही है पेशल दर्शन टिकेट कैसे काटे अन्न प्रसात या फिर खाना कहां से खाए तिरुपोती दर्शन के साथ साथ तिरुमाला परवद में और कौन-कौन से प्लेस विजिट करना चाहिए पूरे ट्रीप के बाजट कितना आएगा ये सारे चीज़ों के बारे में ए टूजे डिटेल्स में आपको इस विडियो में बताने वाला है ऐसे तो मेरे चल्लन में अल्डेडी तिरुपोती की दो टूर प्लोक्स अबलोड़ट है इस टूर प्लान विडियो को देखने के बाद आप प्लीस मेरा टूर ब्लोक्स विडियो भी देखलेना तबको और वी अच्छे सा आइडिया बिल देगा अगर आप सोलो जाने की प्लान मनालो या फिर ग्रूप में जाने की प्लान मनालो कोई भावला नहीं, मैं इस टूर्ट प्लान वीडियो को कुछ ऐसे वारने बला हूँ, आप वीडियो के लास्ट थेक जाते जाते सब कुछ समझ जाएंगे कि सोलो ट्रिप का कितना घचाएगा और गुरूप ट्रिप का कितना घचाएगा So without wasting any time further, let's start this video with day 1 Day 1 में आपको तिरुपोती पहुचना होगा सुबह के 8 बज़े कंदर How to reach तिरुपोती? Let's talk about it तिरुपोती पहुचने के लिए आपके पास बहुत सर्ड ओप्सन से But सबसे चीपस्ट है ट्रेन देश के साभी छोटे बड़े साहर से तिरुपोती रेलो स्टेशन के लिए डायरेक्ट ट्रेन आपको मिल जाएगा कुछ ट्रेन ऐसे भी है जो तिरुपोती रेलो स्टेशन में रुखता नहीं है उस केस में आप तिरुपोती के आगे वाला स्टेशन रेनु गुंटा में उतर कर एक आटो करकर इजीली तिरुपोती सहर पहुश सकते हैं नेक्स्ट अप्सन है फ्लाइट तिरुपोती के अंदर आपको तिरुपोती इंटरनेशनल यारपोट की आप्सन मिल जाएगा इस केस में भी आपको इंडिया की मेजर सीटी से डारेक्ट तिरुपोती की फ्लाइट मिल जाएगा अराउंड 7000 रूपीस पर परसन के सबसे तो डेवाण में सुबा सुबा तिरुपोती पोचन के बाद आपको अभी चेकिन करना होगा किसी होटेल या फिर तिरुमला तिरुपोती तेवास्त ननम टिटीडी की प्रीबुक गेश्ट हाउस में होटेल का अगर मैं बात बोलू तो तीरुपोती स्टेशन से बाहर निकलने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सरे 500-2000 रुपिस में AC-9AC होटेल का ओप्शन मिल जाएगा 24 आवास सेकिन के हिसाब से मिन्स आप जिस पैक होटेल में रुम चेकिन करेंगे नेक्स दिन सेमी टाइम आपको और होटेल से चेक आउट करना होगा मेरे होटेल का नाम था होटेल बर्शनबीन जो तीरुपोती डेलो स्टेशन के एकदम ऑपजित साइग में बना हुआ है एसी रूम का मुझे चार्च लगा था 800 रुपिस पार नाइट फॉर थी फिपल मुझे टिटीडी की गेस्टाउस ओल्लाइन और उपलाइन बुकिंग करने का आप्सन नहीं मिला था दिव टू आनेवेरिविलिटी बट मैं आपको टिटीडी की गेस्टाउस के सारे ओप्सन्स के बारे में बता देता हूँ नौनमली तिरुपोती बालाजी टेंपल तिरुमला परबत के उपर बना हुआ है जिसका डिस्टेंस तिरुपोती साहर से एराउंड 24 की मी है तो अगर आप टिटीडी ट्रास्ट के गेस्टाउस में रूम बुक करना चाते हो तो उसकेस में आपको टिरुपोती या पर तिरुमला दोनों ही जगा पर गेस्टाउस बुक करने का उप्सन मिल जाएगा चार्च लगता है राउंड 200 रुपीस पर नौन असी रूम और 400 रुपीस पर एसी रूम बट याद रहे ये डिपेंड करता है एबलिबिलिटी के उपर तो बेस्ट है आप पहले से ही ऑनलाइन गेस्टाउस टिकिट बुक कर लिजे जब आप तिरुपोती बालाजी की पेसल दर्शन टिकिट बुक करेंगे पेसल दर्शन टिकिट बुक करने के प्रोसस के बारे में मैं वीडियो की आगे जाकर आपको लोगो बताऊंगा So don't worry, TTT guest house book करने का कुछ rules भी है जो आपको पता होना चाहिए Number 1, आप TTT guest house तभी book कर सकते हैं जब आपके पास special दर्शन का ticket already booking हो Second, room booking करने के time आपको same amount of money extra देख कर रखना होगा For security purpose जो आपको room checkout करने के time बापस दिया जाएगा Third, room आपको 24 hours के लिए allotment होगा आप उससे ज़्यादा guest house में नहीं रोख सकते हैं आप जिस time check-in करेंगे next day same time आपको room से checkout करना होगा Fourth rule, अगर आप solo traveler हो तो TTT guest house का option आपके लिए नहीं है Fifth rule, आप एक साथ सिफ दो ही room book कर सकते हैं within 30 days तो ये सारे चीज़ देखने के बाद I think आपका clear हो गया है TTT की guest house book करने के बारे में Normally मेरे ही सबसे best है hotel book करके जाना हाँ थोड़ा ज़्यादा price लगता है लेकिन flexibility का option मिल जाता है और एक चीज़ आपको याद रखना होगा hotel का option आपको सिफ तिरुपोती पर ही मिलेगा तिरुमाला परवत के उपर कोई hotel का option नहीं है तो इन सामारी तिरुपोती पहुँच के hotel में चेकिन करने के बाद अभी आप फ्रेस होके breakfast करके निकल जाए तिरुमाला परवत की तरप आज आप तिरुमाला पहुच के सबसे पहले तिरुमाला की सारे places को विजट करेंगे और देन साम को अराउंड 5 बज़े की बाद तिरुपोती बाला जीके पेशाल दर्सन के लिए लाइन पर लगेंगे तिरुपोती से तिरुमाला जाने के लिए पहुचने में टाइम लगता है अराउंड एक घंड मिडिल में सब्तेगरी नाम की एक चेक पॉइंट आएगा जहांसे गाड़ी से उतरके सिक्यूरिटी चेकिन कॉस करके एगें गाड़ी में चड़ना होगा इस सिक्यूरिटी चेक में हार एक इंसन, हार एक बास, गाड़ी सब कुछ चेक किया जाता है उसके बाद ही तिरुमाला परबत जाने के लिए अलाव होता है याद रहे, बैक में आप प्लास्टिक के बोतल मत लेके जाना और इसे जगह पर आपको वास्रूम का उप्सन भी मिल जाएगा, आप चाहे तो यूज़ कर सकते तिरुमाला परबत पहुचने के बाद यहाँ पर आपको लेट नहीं करना है आप उई पर स्यार कैप के साथ बात करके तिरुमाला की साइट सीन के लिए निकल जाएए तिरुमाला परबत के उपर टोटल 6 साइट सीन पॉइंट है जहाँ पर टूरिस्ट लोग विजिट करने जाते जिसे कौबार करने में टाइम लगता है एराउंड तीन घंटा और चार्च लगता है पर परसेंट 200 रुपीस पॉर सेयर कैप साइट सीन में आप सबसे पहले विजित करोगे स्रीवाली पदलू तो अब हम लोग आचे के तीरुमाला की फास साइट सिंग पॉइंट त्री भारी पदलू बलाजी भगवान का पदलू है तो वह जा रहे है चपल खोलके जाना पड़ेगा तो चपल हम लोग गाड़ी में अड़क्ट चुके है बेसिकली पूरा तीरुमाला में जड़त त रूप में पहली बार सौक से पिथिवी आ थे तो पहला चरण यही पर पड़ा था और सभी टूरिस्ट लोग यहां पर आते उस चरण पदुगा की दर्शन करने के लिए बहुत भीड़वार के अंदर जैसे दस्य करके मुझे मुझे मुका में लिगया था थोड़ा सा सौड लेने के लिए जो अभी आप लोग देख पा रहे हैं इसके बाद आप भीजट करेंगे सीला थोरणम और चक्रतित्थम अभी हम लोग आ चुके टेंक्स साइट्शन प्लेस जो है नचरल आर्च तिरुपती में है तिरुमाला की साइट्शन में आप लोग को दिखाता हूं यहाँ पर दो चीज़ देख सकता है आप नचरल आर्च और सीला थोरणम नाम तोला टाफ है हम लोग के लिए ठीक है बोलना बट जा रहे हैं इस प्लेस में जो भी आर्च आप देख पा रहे हैं ये सवी अराउंड धाई लाक साल पुराना है इस प्लेस को इंडिया की आर अधर के उपर आर्च इसी सिला थरम में सीवारी पादालू के बाद भागवान बाला जी की दूसरी चरण यहीं पर पड़ा था सिर्फ एही नहीं यहाँ पर चक्रतित्थम नाम की एक प्लेस है कहां आता है बिश्टु भगवान की सुदरसन चक्र एहीं पर गिर के यह चक्रतित्थम लेग बना था नेक्स्ट आप विजिट करेंगे वेनी गोपल सामी टेमपल यहाँ पर कैमेरा आलाओ नहीं था इसलिए हम लोग सूट नहीं करवाए थे इस टेमपल के बाद आप पहुँच जाएंगे नेक्स साइट सिन पॉइंट आकास गंगा इस प्लेस का नाम आकास गंगा होने के पीछे एक कहानी है इस आकास गंगा की पवित्र पानी से ही बालाजी भगवान की अभिशेक होता है कहां जाता है तिरुपती बालाजी टेमपल की प्रधान पुरहिद स्री सोयलोपूर्णों एक समय मंदिर से 6 किलो मीटे दूर पाप बिनसनाम नाम की एक लेक से पैदल पवित्र पानी लेके आते थे भगवान की अभिशेक के लिए उस समय भगवान विश्नू अपने भक्त की इतना परिश्रम और भक्ती देखकर एक दूसरे रूप में दरसन देकर इस आकाजगंगा की खोश दिये थे और तब सही आज भी आकाजगंगा की पानी से भगवान की अभिशेक होता है बहुत सरे टूरिस्ट यहां से छोटे बोतल खरित के इस पवित्र पानी को घर में लेके जाते है आकाजगंगा से निकलने के बाद अभी आप पहुँच जाएंगे लास्ट और शिक्स साइसिन पॉइंट पाप बिनासनम अभी हम लोग आचुके पाप बिनासनम जिंदगी में जाने एंजने में जो भी पाप मेंने किया है सारे बिनास कर सकता हूँ ठीक है तो ही जा रहा हूँ आप लोगों भी दिखाता हूँ अब लोग यहां पर आजाने और आके पाप बिनास कर सकते हैं यहांपर जैसे मैं पहले कहां एही यह प्लेस था जहां से बालाजी टेंपल की पधान पुरोही एक समय पवित्र पाणी लेकर जाते थे भगवान के अभिसक के लिए ऐसे तो इस जगा पर बहुत सारे लोग नहा रहते बट हम लोग के पास अप्शन ना होने के वैसे यहां से थोड़ा सा पानी लेकर अपने माथे पे ले लिया और मानी मन एक सुकून सा फिल हुआ कि सायद जो भी पाप जाने अंजने में किये है वो बिनास हो गये पाप बिनासरम देखने के बाद स्यार जीब आपको तिरुपती बालाजी टेमपल के सामने छोड़ देगा आप अभी देरी ना करके दो पर की लांच खतम कर लिजे टेमपल कॉंप्लेक्स के अंदर आपको बहुत सारे रेस्टोरेंट का ओप्शन मिल जाएगा खाना खान शना केलेके पत्ते में सार्फ क्या जाता है ऐगा पूरे दिन में कम से कम एक बार यहां की अननर प्रशन काने के बाद अभी आप शुरू कीजे देर्सन का प्रोसेस नॉर्मली दर्शन करने का एक प्रथा यहाँ पर चलता है सबसे पहले कल्लान कट्टा में केस दन फिर स्वामी पुषकर निकुंट पर सान करके सिवारा सामी टेम्पल की दर्शन करके तीरुपोती बालाजी प्रंगन में मंदिर के सामने नारियल आर्पन और दीब जलके आर्थी करके सारे सर्दलू तीरुपोती बालाजी की दर्शन के लिए लाइन में लगते है तो आप भी अगर केस दन करना चाहते हो तो टेम्पल की कॉंपलेक्स की साउथ इस्ट में बना हुआ कल्लान कट्टा विल्डिंग में चले जाईए तो बाल कटाने के लिए यहां से टोकन लेके जाना होगा जाके आप वहाँ पर देखाने से आपका केस काटना स्टार्ट होगा तो यहां पर जा रहे टोकन लेने के लिए यह तीन साल में बाल चले जाएगा आपनी इतना बड़ा हो गया तुरुपुति बालाजी को अज ये केसदान करने वाले हैं स Indian बालाजी टेम्पेल में केसदान प्रथा बहुत सालो से चलते आ रहे हैं चोटे वैडए सबी लोग देश के कोने कोने से यहा पर आके अपने केसदान करके जाते हैं इस टेम्पेल के अंदर सिफ बाल काटने के लिए अरौन छेसों से भी ज़्यादा नाही काम करते हैं केस्तान और मुंडर करने के बाद अभी आप चले जाएंगे टेम्पेल कॉंपलेक्स की एकदम नौथ साइड में बना हुआ सिफ वारा सामी जी की दर्शन करने यहाँ पर एक मननता है बारा सामी जी की दर्शन करके तिरुपोती बाला जी के दर्शन करने का तो आप दर्शन कर लिजे दिन चले आईए मेन मंदिर प्रांगन के सामने नारियल हुंडी के पास 20 रुपे देकर एक नारियल और दिये खरिद लिजे पास की मार्केट से देन नारियल तोड़के भगवान को अर्फवत कीजे और आधा नारियल आप घर के लिए ले जा सकते और उसके बाद दीब चला के दूर से ही सीधे खड़ा होके तीरुपती बालाजी के आर्थी कंप्रिट कर लिजे ये सारे चीज़ होने के बाद आपको आभी पेसाल दर्सन के लिए लाइन पर लगना होगा दर्सन का लाइन के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर दो लाइन चलता है एक फ्री दर्सन लाइन जिसके लिए कोई पैसा नहीं लगता है और दूसरा स्पेसाल दर्सन लाइन जिसके लिए 300 रुपिस लगता है पर परसन फ्री लाइन में दर्सन के लिए टाइम लगता है राउंड 12-15 घंटा अंद पेशाल दर्शन में लाइन लगता है 5-6 गाटा ये पियोल ले डिपन करता है भीड के उपर मैं आपसे एही रिकोस्ट करूँगा अगर हो पाए तो आप पहले से ही पेशाल दर्शन का टिकेट पर्चेस करके आना और इसी जगा पर हर मही ने एराउंड 15 तरीक के बाद पेशाल दर्शन टिकेट के आनाउंस्मेंट देट और टाइम पाब्लिस कर जाता है और आप सारे प्लेशस को भिजिद नहीं कर पाओगे पेशाल दर्शन की हार एक टिकेट के साथ एक लाड़ू फी रहता है आप चाहे तो एही पर एक्स्टा लाड़ू के लिए 50 रूपीज पाल लाड़ू के हिसाब से पार्चेस कर सकते है टिकेट बुक करने के टाइम मस्ट पी अधर कार्ट के डिटेल्स अपने साथ रखना याद रहे दर्शन कोटा टिकेट बहुत जल्दी फिलाव हो जाता है लाइक ट्रेन की तोथकाल टिकेट पार्चेस की तरह तो मस्ट पी आप पार्फेक्ट टाइम पर टिकेट पर्चेस कर लेना नहीं तो साइद सारे टिकेट ख़तम हो जा सकता है हम लोग केस में विटिन 15-20 मिनिट सारे टिकेट कहतम हो गया था दर्शन के तिन आप अपने साथ पेशल दर्शन टिकेट की hard copy and other card लेके लाइन पर लगना नहीं तो दर्शन करने में problem हो सकता है तो यही है पेशल दर्शन टिकेट पर्चस करने की All Process पेशल दर्शन के लिए आपको में टेंपल की बाएं तरप एक सुपातम नाम की गेट मिलेगा एंटी करने के लिए देन लाइन धीरे धीरे आगे बढ़ते रहेगा एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पर सबी लोगों का टिकेट और ड्रेस अप चेक किया जाएगा आप जीन्स चीनोस ये सब पैंके दर्शन के लिए नहीं जा सकते हैं तो बेस्ट है आप घर से एक धोती पांजबी लेके आना अगर मेरी तरह आप भूल जाते हो तो मिडिल में आपको एक सौप मिलेगा जहां से 200 रुपिस में आप धोती खरी सकते हैं ये सब करके आपको मिडिल में एक चेक पॉइंट मिलेगा जहां पर अपने मोबाइल, कामेरे, सारे एलेक्टरन्स गजट सामिट करना होगा लागेज काउंटर में देन आप सभी का टिकेट स्कान और अधर काट चेक किया जाएगा फिर लाइन आगे बढ़ते बढ़ते आपको एक बड़ी सी ओटिंग हल पर बैटने के लिए ऑप्सन दिया जाएगा जहां पर वास रूम, ड्रिंकिंग वाटर, प्रसाद साब किया जाएगा देन आप सभी को फिर से लाइन देके दर्सन करने जाना होगा, दर्सन खटम होने के बाद टेंपल की लेप साइड में आप लाट्डू काउंटर में भीजिट कर लिजे और प्री बुक लाट्डू कालेट कर लिजे, आप चाहे तो काउंटर में एक्स्टर पैसा देकर भी घर के लिए एक्स्टर लाट्डू खरिद सकते हैं, मोबाईल और लागेज बापस लेने के लिए आपको टेमपल की साउट इस्ट में बना हुआ, टिटिडी लागेज काउंटर में भीजिट करना होगा, सारे सामान को पिक अप करने के लिए, ये सब कुछ हो जाने के लेकिन रात की बारा से तीन बजे सब कुछ बंद रहता है, तो इभी निंग में दर्शन करने के बाद आप ज्यादा लेट मत करना, आदरवाइस रात के तीन बजे तक आपको टेमपल में ओट करना होगा, बापस नहीं आ सकते, डे टू, डे टू में आप सुबा फ्रेस हो बास करके भी घूम सकते, फ़र गुरूप टाबलर आटो और कैप का उप्शन से, आटो में अराउंड 2,000-2,500 रुपिस लाएगा, और नॉर्मल कैब में अराउंड 3,000-3,500 रुपिस लाएगा साइट सेन के लिए, साइट सेन में आप सब से पहले विजिट करेंगे गोभ पुटी तुरामे सरम के लिए ट्रेन पकडने वाला था So please don't mind, मेरे पास ये सारे places की footage नहीं है Just एकी चीज़ आपको याद रखना है अगर आप solo travel आरो और बास करके सारे places को विज़िट कर रो तो फिर 5th sight scene place, Shri Kalahasti Temple skip कर जाना, क्योंकि टेमपल में जाने आने के लिए around 3-4 घंटा लग जाता है तो ये सारे sight scene हो जाने के बाद आप अपना सामन होटल से पिक अप कर लिजिए and then निकल जाएए बापस जाने के train या फिर flight वेकरने के लिए Try करना, flight और train at least सामकि 4 बज़े के बाद ही book करने का अभी बात करते है फूट्स के बारे में फूट्स के लिए आपको इस्ट्रिप में जादा खर्चा नहीं होगा क्योंकि day 1 में आप मंदिर पर ही अन्रप्रसत भोजन कर सकते है day 2 में sight scene के time most probably आप बाहर की खाना खाएंगे तो average around 400 रुपीस पर परसन पाट्डे खर्चा होगा for breakfast, lunch and dinner तो अभी बात करते है most important things budget के बारे में इस trip पर आपको कितना खर्चा बाए होटल्स के लिए मेने लिया है 1000 रुपीस for one night फूट्स के लिए 400 रुपीस पाट्डे के हिसाब से 2 दिन का 800 रुपीस पर परसन and day 2 में तिरुपी लोकाल साइट संग के लिए 800 रुपीस स्कूटी के लिए 800 and 200 फॉर बेटर and last में extra 300 रुपीस पर entry price and other खर्चे के लिए तो एक जन सोलो ट्रावलर का तिरुपी ट्रिप के लिए खर्चा होगा around 3700 रुपीस और ओही पर अगर आप दो जन हो या फिर गुरूप में ट्रावल कर रहे हो तो hotel and sites इनका खर्चा divided करके around 2700 रुपीस खर्चा होगा गुरूप ट्रावलर के लिए यहाँ पर आपको दो चीज़ याद रखना है अगर आप मेरे तरह ट्रेन या फिर फ्लाइट करके सूबा की जगा रात को ट्रिपूप पहुंचते हो तो उस दिन का खर्चा एक स्टा थाउजन रुपीस होटिल में रहने के लिए एड करना होगा इस बाजट के साथ मेरे तरप से जितना हो पाया अगर कुछ मिस हो गया है तो प्लीज वीडियो के नीचे कॉमेंट कर दीजे मैं या फिर आदा टुरिस्ट आपको एंसर देदेगा तूर प्लाइट वीडियो बनाने में बहुत मैनद लगता है अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी हेल्प मिला है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, कॉमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो यही था तिरुपरती की टूरेस ओन नाइट टूर प्लान मिलते हैं नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए बाब बाई, टेक क्यार, धन्यवाद